गुड मॉर्निंग प्रिय विद्यार्थियों एक बार फिर से यूटूब चेनल पर आप सब लोगों का स्वागत है मपवन कुमार सर्मा और अपने इंडियन पॉब्लिक सीनियर सेकंडरी स्कूल जो की ओनलाइन क्लास आप लोग सब पढ़ रहे हैं कक्सा 10 संस्कृत आज मैंने वेटा आपको एक जो संदी है वो बताई थी उत्व संदी आज अपन पढ़ेंगे वेटा सत्व संदी सत्व संदी में क्या है कि जब इसका एक सुत्र है खरी परे विसर्जनियस से सहषात अर्थात विसर्ग के स्तान में सैकार आदेश होता है विसर्ग के इस्तान पर सहकार आदेश विसर्ग के बाद में जब कुछ सब्द हैं जिनके आने पर विसर्ग का सह हो जाता है तो किस प्रकार से आपको करना है देखिए विश्णू सबसे पहले आप एक इसका नियम है वो आप लिखें यदि विसर्ग के बाद कै तै धै होता है तो विसर्ग का जो है से कर देते हैं तो एक तो ये इसमें सेकारादेश है एक इसमें है विटा चै छै अगर वर्ण होता है तो इसके अंदर सकारादेश होता है और एक इसमें टै और ठै इसमें विटा सकारादेश होता है तो किस प्रकार से आप इसको करेंगे देखिए अपना पहला जो उदारन है नमहें प्लस ते तो जब तै आता है तो आपको ये सकार आदेश करना है यह आपने देखिए सकार तो विसर्ग का से हो जाएगा हलन्त होगा तो नमस ते इस प्रकार से जैसे विष्णू प्लस तराता विष्णू विसर्ग के बाद में तै आया है विष्णू विसर्ग के बाद में तै आया है तो आप किस प्रकार से करेंगे यही आपका से होगा फिसे विष्णू और सकार आदेश है प्रख्यार से करेंगे विसर्ग कर जैंगा जैसे दनू प्लस टंकार है तो विसर्ग के बाद में टै आया वो से हो जाएगा देखिए उधर ये से धनू स्तंकार ये हलन्त होगा दनू स्तंकार है अगला देखिए रामेहं प्लस चै तो चै में देखिए कुण सा सकार है ये से तो यहाँ पर देखिए रामय है विसर्ग का से हो जाएगा कुण सा यह से है लियान्त तो रामाश्च अगला है नी प्लस छल तो नी प्लस छल विसर्ग का फिर से हो जाएगा निश्चल यह आपका निश्चल इस प्रकार से आपको उदार्ण करने है और भी बहुत सारे इसके उदार्ण है आप खुद कर सकते हैं पुने हैं प्लस छै खुद बना सकते हैं आप पुने हैं प्लस छै तो किस प्रकार से बनाएंगे इस विसर्ग का से कर देंगे तो पुने हैं अगला जो उदारण है आप बना सकते हैं व्याकूला है प्लस चलीता है तो इस विसर्ग के बाद में चाया है तो इस विसर्ग का से कर देंगे चाया तो कौन सा से करना यह सकार तो यह व्याकूला चलीता है इस प्रकार से कर देंगे व्याकूलाश चलीता है अगला देखिए कपोता उतलस अपर सब्सक्थों है कपोता ही प्लस तत्री तत्रुप विश्टा ह cost द्रूप विश्टा है कर दो इसenter के बाद में तयाया है तो आप खुद बणा सकते हैं कौन सा से आएगा ते के भाद में यह जो आपका शे यह आएगा कपोतास तत्रोप विश्टाह तो यह से आप कर देंगे sounds लम्बिताहा प्लस तम यहां पर भी तै के बाद में विसर्गी के बाद में तै आया है तो कौन सा से करना है आप देख लीजी नियम मैंने उधर लिखा रहा है यदि विसर्ग के बाद कै तै धै आता है तो यह से करना है तो यह से करना है तै ठै ठै आता है तो यह से करना है इ अब यहां पर उदारण करने है अगला जो उदारण है देखिए प्रतीकारे है प्लस चिंतियाम प्रतीकारे है प्लस चिंतियाम एक मिनट शोरी प्रतीकारे है प्लस चिन्तियाम यह हो गया आपका प्रतिकार है प्लस चिन्तियताम चिन्तियताम आएगा चिन्तियताम इस प्रकार से करना है विसर के बाद में चाया है तो आपको देख लीजिए यहां कुन सा से करना है विसर के बाद में चायाता है तो यह सेकार करना है यह सेकार आदेश तो आप इस से का चारा लेंगे और बनाएंगे अगला उदारण है ततह प्लस तेशू ततह प्लस तेशू यह हो गया आपका ततह प्लस तेशू तो विसर्ग के बाद में यह तयाया है और विशर के बाद में जब यह ता आता है तो आपको कुर सा से करना है देखो ततस तेशू इस प्रकार से यह से करना है है अगला है ब्रांताहा प्लस संति ब्रांताहा प्लस संति तो किस प्रकार से करेंगे इस विशर के बाद में यह से आया है तो यही से हो जाएगा वापस ब्रान्ता संती हो जाएगा किस प्रकार से करेंगे विसर के पहले यावाद में तयाए देखे ब्रान्ता तो ये विसर का ये से कर दिया और ये संती वैसा का वैसा ब्रान्ता संती ही इस प्रकार से कर देंगे अगला है चिंतकई प्लस चै चिंतकेही प्लस चय इस प्रकार से विसर्ग के बाद में चय आप देख लीजिए आगे हिमाद्रे प्लस चय वह है हिमाद्रे प्लस चय वह तो किस प्रकार से विसर्ग के बाद में आपको करना है जो है विसर्ग के बाद में चय आया है धन्या प्लस तू, धन्या प्लस तू, विषर के बाद में तयाय है, तो यहापर भी आप देख लीजिए, इस प्रकार से आपको उधारन मणाने सत्व विधान संदी के, अगले आपके और उधारन हैं कुछे, आप कीजिए, जनम भूमी प्लस चै, जनम भूमी प्लस चै, अगला है बहुतेह प्लस सरवदा बहुतेह प्लस सरवदा विसर्ग या विसर्ग से पहले तैह हो कि बाद में या पहले तैह हो तो यही से होगा सकारादेश इस प्रकार से सिक्षनिया प्लस तू शिक्षनिया प्लस तू विसर्ग के बाद में तैह आया है तो आप कर सकते हैं देव गुरू प्लस तपो वने देव गुरू प्लस तपो वने तो इस प्रकार से बेटा आपको ये आपकी विसर्ग संदी सत्व विधान संदी हल करनी है और पाठे पुस्तक में जितने भी उदार ना आए हैं आप खुद अपनी होमरे की कोपी में उतारेंगे और समझ करके उनको सही करेंगे उत्व विधान संदी मैंने आपको बता दी सत्व बता दी आज अपन और पढ़ते हैं रुद्व विधान संदी रुद्व विधान संदी में रय आदेश होता है विसर्ग का रय हो जाता है विसर्ग का रय करना है आपको किस प्रकार से करेंगे देखिए विसर्ग का रह करना है इसमें एक सुत्र है इचो असी विसर्गस से रेप है अर्थात विसर्ग ए या आ के अलावा जब कोई स्वर आता है विसर्ग के बाद में तो विसर्ग का रह हो जाता है परस से विसर्गस से असी परे रेपा देशो भवती अर्था स्वरे म्रदू व्यंजने चै ए और आ के अलावा कोई भी स्वर आता है तो आपको विसर्ग का रह आदेश करना है यदि पर्थम पद के विसर्ग के पहले ए या आ के अलावा कोई भी स्वर होता है तो विसर्ग के बाद कोई स्वर या तीस रा चोथा या पांच वर्ण होता है तो आपको रह आदेश करना है आप लिख लीजिए विसर्ग रुत्व विधान संदी रुत्व विधान या रुत्व संदी एकी बात है इसका आप लिखिए यदि विसर्ग के यदि प्रथम पद के विशर्ग से पहले प्रथम पद के विशर्ग के पहले यदि प्रथम पद के विशर्ग के पहले ए या आ के अलावा ए या आ के अतिरिक्त या अलावा ए या आ के अतिरिक्त कोई स्वर हो कोई स्वर हो यदि प्रथम पद के विशर्ग के पहले आय या आके अतिरिक्त कोई स्वर हो तथा विसर्ग के बाद कोई स्वर तथा विसर्ग के बाद कोई स्वर कोई स्वर या वर्ग का तीसरा चोथा वर्ग का तीसरा चोथा या पाच्वावर्ण या पाच्वावर्ण या ये रै लै वै और है इन में से कि इन में से कोई वर्ण हो में से कोई वर्ण हो हो तो विसर्ग का रै हो जाता है विसर्ग का रै हो जाता है ये रुत्व विदान संदी है मतलब विसर्ग के इस्तान पर रै आदेश ये है रुत्व विदान संदी विसर्ग बराबर रै अरतात विसर्ग का रै करना होता है इसमें जैसे मुनी प्लस इती मुनी प्लस इती जैसे ए और आ के अलावा कोई स्वर हो विसर्ग के बाद में तो यह आया यहां पर तो विसर्ग का रह हो जाएगा कैसे मुनी वैसा का वैसा रहेगा रह आदेश हो जाएगा एकी मात्रा लगेगी तो मुनी रिती विसर्ग का रह हो गया मुनीर इति अगला है भानू प्लस असु भानू प्लस असु तो यहां पर भी भानू प्लस असु रह आदेश हो जाएगा विसर्ग का रह हो जाएगा किस प्रकार से करना है देखो बानू के बाद में उ के बाद में ए या के अलावा विसर्ग से पहले जो सो रहा है उ इस विसर्ग का रह हो जाएगा तो किस प्रकार से करेंगे बानू और रहा देश हो गया रहा लेकिन ए आएगा तो पूरा हो जाएगा और सो वैसा का वैसा ब भानू रसो हरी प्लस अयम हरी प्लस अयम विसर्ग से पहले यह आया है तो रहादेश होगा हरी और यह रहलंत है लेकिन ए इसमें आएगा तो पूरा हो जाएगा हरी रहादेश इस प्रकार से आप इसको बना सकते हैं ते प्लस अ गतम तो किस प्रकार से करेंगे विसर्ग से पहले यह तो रहादेश हो जाएगा यह रहत हो ते रहादेश प्लस गत्छति धेनूर प्लस गच्छती किस प्रकार से करेंगे देखिए धेनूर विशर्ग का रे कर देंगे तो रे के साथ फिर कोई स्वर नहीं है तो रे आहलन्त रहेगा रहलन्त मेशा उपर लगाते हैं अपन गच्छती ऐसे कर देंगे धेनूर गच्छती रे उपर चला जाएगा एते प्लस बक्षितम किस प्रकार से करेंगे देखो एते प्लस पक्षितम तो यहां पर देखिए विशर्ग के बाद पहले आई है तो विशर्ग का रे हो जाएगा एते रे हलन्त है आगे कोई स्वर नहीं है तो उपर चला जाएगा ब्रक्षितम उजाएगा इस प्रकार से एते रबक्षितम इस प्रकार से आप रे को उपर ले जाएंगे ये तेवैसा का वैसा रहेगा तो इस प्रकार से आपकी विसर्ग का रह करना है आगे और कई उधारण है जिनको आप तोड़े लिखें रुत्व विधान संदी के देखिए किस प्रकार से करने हैं जैसे पुनेहें प्लस अत्र पुनेहें प्लस अत्र इसमें एक अलग प्रकार की कंडिशन है रिकारांत और संबोधन संदी सब्द हैं उनके विसर्ग का अकार और अकार से बाद भी रहादेश होता है जैसे पुनेहें प्लस अत्र तो किस प्रकार से करेंगे विसर्ग का रह कर देंगे तो पुनरत्र बनाएंगे इसका जैसे प्राते है प्लस गच्छती प्राते है प्लस गच्छती तो इसमें भी प्राते है प्लस गच्छती आगे स्वर नहीं है तो गय के उपर रह चला जाएगा प्रातर गच्छती इस प पिता है प्लस वंदे पिता है प्लस वंदे विसर्ग का रह कर देंगे तो किस प्रकार से तै और रह मिलकर के त्रह हो जाएंगे पित्र वंदे बनेगा या रह उपर चला जाएगा देखिए पित विसर्ग का रह है तो बैकर उपर चला जाएगा तो यह बनेगा पित्र वंद इस प्रकार से आप बना लेंगे इसी प्रकार से मातह वंदे बना सकते हैं इस प्रकार से आप इसका रह करेंगे विसर्ग का तुवेकल के उपर से लाजाएगा रह मातर वंदे इस प्रकार से ही आपका रुत्व विधान संदी का जो नियम है कि कम्प्लेट होता है आप रुत्व विधान संदी को पड़ा वीडियो रोक करके ओमरग में करें और याद करें और कोई चीज नहीं समझ में आये तो आप बैक जाएं वापस वीडियो को देखें और किसी भी प्रकार के समस्या आये तो आप वापस इस वीडियो को चला चला करके देख देख करके आप इसको सीख सकते हैं उदार्ण लेख सकते हैं और पाटे पुष्टक के जितने पी उदार्ण आये हैं उनकी साहिता लेकर करके आप ओमरग कर सकते हैं अब आपका है विसर्ग लोप होता है वो है विसर्ग लोप संदी किस प्रकार से करनी है देखी विसर्ग लोप ऐसी कौन-कौन सी इस्ततियां है जिन में आपको विसर्ग का लोप करना है तो आप देखिए आक्स के बाद में विसर्ग का असी यानि स्वर और व्यंजन आए तो उस पर विसर्ग का लोप होता है विसर्ग से पहले आ हो और विसर्ग के बाद कोई स्वर हो देखिए देखिए विसर्ग से पहले जब विसर्ग से पहले आ हो और उसके विसर्ग के बाद कोई भी और उसके बाद कोई भी स्वर्ग हो या वर्ग का तीसरा या वर्ग का तीसरा चोथा पांचवा वर्णिया या या यरलव हमें से हो में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग का लोब हो जाता है जैसे उदारन देखिये बाला प्लस अत्र विसर्ग से पहले ले आ गया यह रह लेव है तो विसर्ग का लोब हो जाएगा और विसर्ग का लोब खोने पर आप लिखेंगे बाला अत्र विसर्ग नहीं आएगा बाला आत्र और संदी का नाम लिखेंगे विसर्ग लोप संदी लता प्लस एधन्ते लता प्लस एधन्ते तो यहां पर देखिए विसर्ग से पहले आ हो देख लो वाँ विसर्ग से पहले आ हो तो विसर्ग से पहले लता में आ है तो विसर्ग का लोप हो जाएगा लता और एधन्ते अलग अलग आएंगे दोनों एक जोड करके नहीं लिखना है दोनों को जोड करके लिखने पर गलत हो जाएगा यह अलग लग पद हैं दोनों विसर्ग अठाने क इस्तती में दोनों अलगी रहेंगे लता प्लस एधनते अगला है ता प्लस गचंती ता प्लस गचंती विसर्ग से पहले आ हो या विसर्ग के बाद बर्ग का तीसरा आक्षर चोथा आक्षर या पांचो आक्षर तो गया मेसा तीसरा होता है तो विसर्ग के बाद में गया आय अब ढ़ए था अब कर देंगे और सथा कहते कुछ गछ enc those ओस से पहले आया है तो इसर का लोग हो जाएगा और ऐसी इस्तती में आप बनाएंगे ता को अलब कर देंगे और जुन हड्कती वैसा सब्सकुने और कि यहीटरण प्रिड़ियां तो बिर्ड़ कि एffect विसरग का लोग हो जाएगा तो वृद्धा वैसा का वैसा रियान्ती वैसा का वैसा यांती विसरग अठादेंगे तो यह दोनों लग-लग पद रहेंगे इस प्रकार से बेटा आपको विसरग हटाना है ऐसे कई उधारण है जो आप खुद कर सकते हैं अब मां आपको आप खुद बना सकते हैं बाला प्लस हसंती बाला प्लस हसंती विसर के बाद यह अलव है यह आया है विसर के पहले आया है तो विसर कर जाएगा अगला है अतह है प्लस एव शीवे है प्लस इती विसर के ठेगा इनमें सब में रामे है प्लस आगच्छती प्लस इती बाले है प्लस इती इत्षति, बाला है प्लस इत्षति, बुद्द है प्लस इती, अगला है अरजुने है प्लस वाच, अरजुने है प्लस वाच, राम है प्लस आगच्छती राम है प्लस आगच्छती विसर्ग अटेगा इनमें सब में बाकी वैसा का वैसा आएगा क्रिश्ण है प्लस एती क्रिश्ण है प्लस एती तो यह है आपकी विसर्ग लोग संदी लेखिए संदी का जो चेप्टर है आपका कंप्लीट हो चुका है आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बार फिर से दोरा देना चाहता हूं सबसे पहले अपने संदी पड़ी स्वर और व्यंजन का ज्यान किय स्वरों का पता होना बहुत जरूरी है स्वर और व्यंजन क्या होते हैं तो अपने बारात जो है तेरा स्वर होते हैं तेरा स्वर होते हैं संस्कृत में और 33 व्यंजन होते हैं जो है आठ है बड़े स्वर होते हैं पांच छोटे स्वर होते हैं 33 व्यंजन होते हैं जिनमें 25 संदी बताई वियंजन संदी के बेद वकार से अब के संदी कर चेप्टर है अगले वीडियों में अपन और व्याकरण का कोई दूसरा शुरू करेंगे तब तक के लिए धन्यवार और मैं उमीद करता हूं कि दसवी क्लास के सभी विद्यारती ध्यान देकर के मेरे इस वीडियो को पढ़ रहे होंगे और याद करेंगे होमर की कोपी में करेंगे आपकी कोपी कभी भी घर आकर के किसी भी अध्यापक द्वारा देखी जा सकती है सतर करें कोविड-19 के तैट जो उनलाइन प को पढ़ाऊंगा बाकी जो है आगे दूसरे वीडियो में अपन और पढ़ेंगे थैंक्स